युद्ध के चौथे दिन सोलह सितंबर को लेफ्टिनेंट कर्नल राम सिंह के नेतृत्व में सेना की एक टुकड़ी जहीराबाद की ओर बढ़ी, लेकिन रास्ते में बारूदी सुरंगों के कारण उनकी रफ्तार काफ़ी कम हो गई थी। जब ये टुकड़ी बीदर मार्ग और शोलापुर हैदराबाद हाईवे के जंक्शन पर पहुंची तो उसे दुश्मन की छुपी हुई टुकड़ियों से आ रही तेज गोलाबारी का सामना करना पड़ा। अपने कुछ सैनिकों को वहीं छोड़कर बाकी सेना राम सिंह के नेतृत्व में आगे बढ़ती गई। दोपहर एक बजे जहीराबाद भारतीय सेना के हाथों में था। देर शाम तक भारतीय सेना जहीराबाद से पंद्रह किलोमीटर आगे तक पहुंच गई थी। रास्ते में कई बार उन्हें रजाकारों के छापामार हमलों का सामना करना पड़ा, लेकिन जब सेना ने अपनी पिछहत्तर एम एम तोपों का इस्तेमाल किया तो रजाकार भाग खड़े हुए। उसी दिन निज़ाम ने जनरल el edroos और laik ali को किंग कोठी महल में बुलाया। तब तक भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमान हैदराबाद में काफ़ी नीचे उड़ान भर रहे थे। निज़ाम ने अपने दीवान और सिपह सालार से कहा कि उनके आदमी युद्ध के मैदान में दुश्मन का सामना करने के बजाय अपनी बेगमों के साथ घर पर रहने लायक हैं। निज़ाम ने laik ali को युद्ध के हालात का गलत अनुमान लगाने के लिए लताड़ा और पाकिस्तान और संयुक्त राष्ट्र को मदद के लिए आगे न आने पर बुरा भला कहा। laik ali ने कहा कि पूरा पाकिस्तान जिन्ना की मौत से सदमे में है। इसके बाद निज़ाम ने कहा कि laik ali समेत सारे मंत्रियों को अभी इस्तीफा देना होगा, वरना निज़ाम एक वक्तव्य जारी कर अपने आप को रियासत के मामलात से अलग कर लेगा। उस समय हैदराबाद शहर की सड़कों पर अजीब सा सन्नाटा था। शहर की मुख्य सड़क के किनारे लगे एक बड़े पोस्टर पर भारत के प्रधानमंत्री नेहरू का एक कार्टून बनाकर लिखा गया था, जालिम पर मौत हंस रही है। युद्ध के पांचवें दिन सत्रह सितंबर की सुबह रियासत की पश्चिमी सीमाओं से एक ब्रिगेडियर जनरल el edroos के पास आया और उसने बताया कि भारतीय टैंक, तोपखाना और बाकी सेना तेजी से जहीराबाद से हैदराबाद की तरफ बढ़ रही है। जनरल el edroos खुद ये देखने मोर्चे पर गए कि भारतीय सेना के रास्ते में माइंस बिछाने का काम कैसा चल रहा है। उधर अपने आधिकारिक निवास शाह मंजिल में मीर laik ali बेसब्री से पाकिस्तान से संयुक्त राष्ट्र की बाबत मिलने वाली खबर का इंतजार कर रहा था, लेकिन उसे खबर आई शहर से तीस किलोमीटर दूर बीबी नगर रेलवे स्टेशन के स्टेशन मास्टर से, जिसने laik ali को बताया कि भारतीय सेना ने स्टेशन पर बहुत तेज गोलाबारी की है। जब आखिरकार पाकिस्तान से खबर आई तो laik ali का दिल बैठ गया।
उसे बताया गया कि सिक्योरिटी काउंसिल की बैठक में चीन की सलाह पर अगली बैठक चार दिन बाद बुलाने का फैसला हुआ है, ताकि मामले पर और गहरे से विचार किया जा सके। संयुक्त राष्ट्र की सिक्योरिटी काउंसिल के अध्यक्ष अलेक्जेंडर कादोगन ने जब हैदराबाद को अगली बैठक के एजेंडे में शामिल करने पर वोटिंग कराई तो ये आठ तीन से पास हो गई। हैदराबाद के संयुक्त राष्ट्र में प्रतिनिधि मोइन नवाज जंग ने गुहार लगाई कि वो जल्दी ही हैदराबाद के अलग राष्ट्र होने के सबूत पेश करेगा, लेकिन तब तक किसी तरह युद्ध रुकवाया जाए। पर काउंसिल ने ऐसा कोई प्रस्ताव पास करने से मना कर दिया। हैदराबाद के लिए तब तक बहुत देर हो चुकी थी। रियासत का दो सौ चौबीस सालों से आसमान पर असरअंदाज रहा सूरज तेजी से डूब रहा था। laik ali का ख्याल था कि भारत की फौज उसकी पूरी कैबिनेट को गोली मार देगी। दरअसल वो जानता था कि रियासत में हिंदुओं पर किए जा रहे अत्याचारों से पर्दा उठने ही वाला था। तुरंत रियासत की कैबिनेट की एक बैठक बुलाई गई। इस बैठक से पहले laik ali ने कराची में रियासत के एजेंट जनरल मुश्ताक अहमद को तार भेजा कि ये इस दुनिया से उसका आखिरी तार है। सत्रह सितंबर की सुबह भारतीय सेना की दक्षिणी कमान के chief lieutenant general Rajendra Singh ji ने हैदराबाद फौज के मेजर जनरल el edroos को एक संदेश भेजकर हैदराबाद फौज के आत्मसमर्पण की मांग की। उन्होंने कहा कि मेरी सेनाएं कई ओर से हैदराबाद शहर में घुस सकती हैं और अर्थहीन जीवन हानि से बेहतर होगा कि आप आत्मसमर्पण कर दें। उस समय पहली आर्मर्ड रेजिमेंट हैदराबाद से साठ किलोमीटर दूर चित्याल कस्बे में थी, जबकि एक टुकड़ी ने हिंगोली कस्बे पर कब्जा कर लिया था। तब तक लियाकत अली ने अपनी पूरी कैबिनेट का इस्तीफा निज़ाम को सौंप दिया था। कैबिनेट की बैठक के बाद laik ali ने रेडियो पर घोषणा की कि रियासत की फौज भारत की सेना को रोकने में नाकाम रही है। उसने रियासत में सांप्रदायिक सौहार्द बनाने की जरूरत पर जोर दिया और सीज फायर की घोषणा कर दी। रजाकार सेना और एम I am के अध्यक्ष कासिम रजवी ने भी रेडियो से भाषण दिया। रजवी ने पहले तो सफाई दी कि उसके पाकिस्तान भागने की खबर एक अफवाह है और फिर कहा कि रियासत में सांप्रदायिक सौहार्द बनाने की जरूरत है। दोपहर को निज़ाम का एक व्यक्तिगत संदेश भारत सरकार के रियासत में agent general K M Munshi को भिजवाया गया, जिसमें उनसे शाम चार बजे निज़ाम के कार्यालय आने की गुजारिश की गई। इस भेंट में निज़ाम ने मुंशी से कहा कि गिद्ध चले गए हैं और मुझे नहीं पता कि अब करना क्या है। मुंशी ने निज़ाम को सलाह दी कि अपने कमांडर्स को लड़ाई रोकने का निर्देश दे और खुद deccan radio से हैदराबाद की जनता को संदेश दे।
थोड़ी देर बाद शाम पाँच बजे निज़ाम ने रियासती फौज को सीज फायर का हुक्म दिया और लड़ाई समाप्त हो गई। अब बस एक निर्णय करने की चुनौती रियासत के सामने थी कि आत्मसमर्पण की तलवार भारतीय सेना को कौन भेंट करेगा। इसके लिए निज़ाम के बड़े बेटे वली अहद प्रिंस ऑफ बरार आजम शाह और मेजर जनरल el edroos को चुना गया। हैदराबाद पुलिस के आई जी दीनयार जंग को पता था कि कासिम रजवी ने रजाकारों में हिंदुओं के कत्लेआम के लिए कई हजार राइफलें बांटी हैं। काफ़ी देर टेलीफोन पर बात करने के बाद आई जी ने कासिम रजवी को समझाया कि अगर हिंदुओं का कत्लेआम होता है तो जवाब में जो होगा उसकी कल्पना हैदराबाद के मुसलमान नहीं कर सकते, इसलिए बेहतर होगा कि रजाकार अपने हथियार भारतीय सेना के हवाले कर दें। उस समय तक भारतीय सेना हैदराबाद में नहीं घुसी थी। अठारह सितंबर को दोपहर बाद ठीक साढ़े चार बजे मेजर जनरल जयंतनाथ चौधरी के नेतृत्व में एक आर्मर्ड कॉलम हैदराबाद में घुसा। एक मैदान में एक ओर से जनरल चौधरी अपनी कार से उतरे और दूसरी ओर से जनरल el edroos. जनरल el edroos ने कहा, मैं आपके सामने हैदराबाद फौज के आत्मसमर्पण की घोषणा करता हूँ। इसके बाद जनरल el edroos ने माइक से दिए छोटे से भाषण में दुनिया भर के सामने ये कहा कि हैदराबाद की सेना भारत के सामने हथियार डाल रही है।
The men under my command were called upon to perform a superhuman task and against very heavy odds. There was no alternative for me left but to surrender.
दोनों जनरल्स ने साथ साथ सिगरेट पी और फिर भारत के एजेंट जनरल के एम मुंशी के आवास पर पहुंचे। भारत के गवर्नर जनरल राजाजी, प्रधानमंत्री नेहरू और उप प्रधानमंत्री व गृह मंत्री sardar patel ने भारतीय सेना को शुभकामनाएं भेजी। उसी शाम जनरल j n chaudhuri को हैदराबाद क्षेत्र का मिलिट्री गवर्नर नियुक्त कर दिया गया। इसके कुछ समय बाद ही हजारों नागरिकों ने सड़क पर आकर भारतीय सेना के जवानों और उनके वाहनों पर पुष्प वर्षा कर उनका स्वागत किया।
निज़ाम ने deccan radio से अपने संबोधन में भारतीय सेना से बोलारुम और सिकंदराबाद छावनियों को अपने कब्जे में लेने का आग्रह किया। उसने एम I am और रजाकार सेना पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की और कहा कि हैदराबाद अपनी आज़ादी के लिए संयुक्त राष्ट्र में अपने मामले को आगे नहीं बढ़ाएगा। इस तरह भारत की आज़ादी के ठीक चार सौ दिन बाद हैदराबाद भी निरंकुश राज और बहुसंख्यकों के उत्पीड़न से आज़ाद हो गया। निज़ाम ने laik ali और कासिम रजवी पर हिटलरवादी तरीकों से ज़बरदस्ती सत्ता कब्जाने का आरोप लगाया और सांप्रदायिक सौहार्द बनाने की अपील की। कासिम रजवी और laik ali को गिरफ्तार कर लिया गया। कासिम रजवी को एक पत्रकार शोएबुल्ला खान की हत्या के मामले में दस साल की जेल हुई। बाहर आने पर उसे चौबीस घंटे के भीतर देश छोड़ने का आदेश दिया गया। इस तरह कासिम रजवी उन्नीस सौ सत्तावन में पाकिस्तान चला गया, जहां उन्नीस सौ सत्तर में गुमनामी में उसकी मृत्यु हो गई। laik ali को उन्नीस सौ पचास तक बेगमपेट में नज़रबंद रखा गया और मार्च उन्नीस सौ पचास में उसे पाकिस्तान जाने की इजाज़त दे दी गई। साढ़े चार दिन तक चले इस युद्ध का आकलन करें तो पता चलता है कि हैदराबाद की तरफ से भारतीय सेना के हमले का जवाब बीदर और बेजवाड़ा के बीच से आना था, लेकिन निज़ाम की सेना कभी भी भारतीय हमले के लिए तैयार ही नहीं थी। अच्छी खासी संख्या के बावजूद निज़ाम की सेना भारतीय सैन्य शक्ति के सामने नहीं ठहर सकी। पांच तरफ से हमले ने रियासत की फौज को संभलने का मौका ही नहीं दिया और निज़ाम के जनरल el edroos को अपनी सेना को कई टुकड़ियों में बांटकर अलग अलग क्षेत्रों में भेजना पड़ा। इस सैनिक विजय के बाद ये सवाल उठा कि सैनिक विकल्प का चुनाव अगर पहले ही कर लिया जाता तो क्या रजाकार गुंडों द्वारा की गई सांप्रदायिक हिंसा से बचा जा सकता था। निज़ाम के आत्मसमर्पण के बाद जनरल j n chaudhuri को रियासती क्षेत्रों का मिलिट्री गवर्नर बनाया गया, जबकि डी एस बाखले को चीफ सिविल एडमिनिस्ट्रेटर बनाया गया। मिलिट्री शासन में जल्दी ही अट्ठारह हज़ार के आसपास रजाकारों और उनके समर्थकों को गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर मुकदमा चलाने के लिए विशेष अदालतों का गठन किया गया। लगभग दो हज़ार अरब से बुलाए गए लड़ाकों को अदन भेज दिया गया, जबकि लगभग इतने ही पठानों को देश के अलग अलग हिस्सों में भेजा गया। लेकिन सांप्रदायिक सद्भाव के लिए छः महीने के भीतर ही अट्ठारह हज़ार में से लगभग ग्यारह हज़ार कैदियों को बिना मुकदमा चलाए रिहा कर दिया गया। अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में तेरह उर्दू अखबारों ने कैदियों को रिहा करने की संयुक्त रूप से मांग की।
नेहरू ज़्यादातर कैदियों को छोड़ने के पक्ष में थे, जबकि sardar patel का कहना था कि इन्हें रिहा करने से कानून व्यवस्था खराब होगी और लोगों का कानून से विश्वास उठ जाएगा। लेकिन sardar patel की दिसंबर उन्नीस सौ पचास में मृत्यु हो गई और धीरे धीरे कैदियों को छोड़ा जाने लगा। जनवरी उन्नीस सौ बावन में पूर्व nizam की आखिरी कैबिनेट के सारे मंत्री रिहा कर दिए गए और उन्नीस सौ तिरपन तक भारत सरकार ने ज़्यादातर कैदियों को रिहा कर दिया। भारत सरकार ने nizam के साथ हारे हुए दुश्मन जैसा बर्ताव नहीं किया। उन्नीस सौ पचास में nizam को राजप्रमुख बनाया गया, जब पूर्व रियासत को तीन हिस्सों आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में बांटा गया तो राजप्रमुख का पद भी समाप्त कर दिया गया। सरकार ने nizam की ज़्यादातर निजी भूमि को जब्त नहीं किया। उन्नीस सौ इक्यावन में nizam ने अस्पताल के लिए भूमि दान दी और फिर चौदह हज़ार एकड़ भूमि विनोबा भावे के भूदान आंदोलन के लिए भूमिहीन किसानों को दान दी गई। हैदराबाद रियासत के कुछ मुस्लिम नागरिकों ने जब सेना पर हिंसा के आरोप लगाए तो प्रधानमंत्री नेहरू ने पंडित सुंदरलाल की अध्यक्षता में एक जांच दल हैदराबाद भेजा था। पंडित सुंदरलाल और काजी अब्दुल गफ्फार की इस रिपोर्ट में ऑपरेशन पोलो के बाद पूर्व रियासत में सांप्रदायिक स्थिति के बारे में लिखा गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया। इस रिपोर्ट को कभी भी सदन के पटल पर नहीं रखा गया। ये महत्वपूर्ण है कि nizam के राज का विरोध करने वाले कम्युनिस्टों ने nizam की हार के बाद भी भारत सरकार को हथियार सौंपने से मना कर दिया और अपना हिंसक आंदोलन जारी रखा। दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में जब मिलिट्री गवर्नर के पद को समाप्त कर हैदराबाद का प्रशासन पूरी तरह एम के वेलोडी के नेतृत्व में सिविल सरकार को सौंपा गया तो सरकार ने कम्युनिस्ट प्रभाव को कम करने के लिए कई किसान समर्थक घोषणाएं की। अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में कम्युनिस्ट आंदोलन के प्रमुख धड़े ने हिंसा त्याग कर लोकतंत्र में विश्वास जताया और राज्य के वामपंथी दलों ने पीपुल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट बनाकर चुनाव लड़ने का ऐलान किया। अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में पोट्टी श्री रामालू ने तेलुगु भाषियों के लिए अलग राज्य की मांग करते हुए भूख हड़ताल की और छप्पन दिन बाद उनकी दुखद मृत्यु हो गई। उन्नीस सौ तिरपन में सरकार ने मद्रास प्रांत से अलग कर आंध्र प्रदेश का गठन किया, जिसमें उन्नीस सौ छप्पन में हैदराबाद के तेलुगु भाषी क्षेत्रों को भी जोड़ा गया, जबकि मराठी भाषाई क्षेत्रों को नए बने महाराष्ट्र राज्य में जोड़ दिया गया।
बाद में आंध्र प्रदेश से अलग कर तेलंगाना राज्य का गठन किया गया। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती जबकि तेलंगाना राज्य की राजधानी हैदराबाद को बनाया गया। यहाँ थोड़ी सी बात निज़ाम के वंशजों के बारे में। उन्नीस सौ चौवन में पूर्व निज़ाम मीर उस्मान अली खान ने अपने बड़े बेटे आजम शाह के पुत्र मुकर्रम जाह को अपनी उपाधियों का वारिस घोषित किया। चौबीस फरवरी उन्नीस सौ सड़सठ को आखिरी निज़ाम मीर उस्मान अली की मृत्यु हो गई। उन्नीस सौ इकहत्तर तक सरकारी कागजों में निज़ाम के पोते मुकर्रम जाह को प्रिंस ऑफ हैदराबाद कहा जाता था। जब उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने रजवाड़ों की उपाधियों और प्रिवी पर्स को ख़त्म कर दिया तो मुकर्रम जाह का टाइटल भी समाप्त हो गया। हालांकि निज़ाम के वारिसों के बीच संपत्ति के झगड़े जनवरी दो हज़ार तेईस में तुर्की की राजधानी इस्तांबुल में मुकर्रम जाह की मृत्यु तक भी चलते रहे।